भारतीय प्राइम मिनिस्टर का रशिया का ये विजिट कैसे हिस्ट्री में अपना रिकॉर्ड बना गया है।
प्रधानमंत्री Narendra Modi को रूस के सबसे बड़े नागरिक सम्मान Order of Saint Andrew the Apostle से नवाजा जा रहा।
His Excellency Narendra Damodar Das Modi, the Honorable Prime Minister of the Republic of India.
रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने पीएम मोदी को रूस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से नवाजा।
पाकिस्तान के लिए नंबर 1 प्रायोरिटी कश्मीर है।
इस तरीके से डाचा में उनके घर ले जाके उन्होंने डिनर दिया, बहुत आना दिया, फिर अवार्ड वही दिया जो उन्होंने प्रेसिडेंट she को दिया था।
ऐसा हर एक के साथ नहीं होता, यानी रशिया का प्रेसिडेंट किसी मेहमान को, प्राइम मिनिस्टर को अपने घर का पर्सनल टूर दे, सबके साथ ऐसा नहीं होता।
सो मोदी साहब पुतिन को मिल रहे हैं, जबकि मोदी साहब के सारे दोस्त वॉशिंगटन के अंदर पुतिन के खिलाफ सोच रहे हैं कि हमने पुतिन से कैसे लड़ना है।
ऐसा महसूस होता है कि दुनिया ने ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी इतनी बहुत बड़ी है वो इंडिया या मोदी साहब के कंधों पर डाल दी है कि जनाब आप ये जंग अगर रुकवा सकते हैं तो रुकवाइए, और अगर आप प्रेसिडेंट पुतिन को ये रशिया को रोक सकते हैं तो रोकिए इस बारे में या कुछ करें।
आपको लगता है कि इंडियंस परेशान होंगे कि वेस्टर्न वर्ल्ड क्या सोचेगी? मेरा नहीं ख्याल, उन्होंने गेज कर लिया होगा वेस्टर्न वर्ल्ड को।
His Excellency Narendra Damodar Das Modi, the Honorable Prime Minister of the Republic of India.
Your Excellency और मेरे मित्र राष्ट्रपति पुतिन, रूस के सर्वोच्च अवार्ड से सम्मानित करने के लिए मैं हृदय से आपका आभार व्यक्त करता हूं। यह सम्मान केवल मेरा सम्मान नहीं है, यह 140 करोड़ भारतवासियों का सम्मान है।
इंडिया के प्राइम मिनिस्टर Narendra Modi साहब को रशिया का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड दिया गया है तो Narendra Modi साहब ने हासिल किया है रशिया का the highest civilian award, जो कि सेंट एंड्रयूज सिविलियन अवार्ड इसको कहा जाता है। The highest Russian award है ये जो Narendra Modi साहब को मिला है। लेकिन ये बात नहीं है कि भारत के वजीर आजम ने ये कोई पहला है अवार्ड जो कि हासिल किया है। अगर हम आपको लिस्ट बताएं कि दुनिया के कितने ही civilian, the highest civilian awards उनको मिल चुके हैं, तो ये एक लंबी लिस्ट है Narendra Modi साहब की। लेकिन ये जो रशिया का विजिट है इस वक्त इंडियन प्राइम मिनिस्टर का, ये एक ऐसा विजिट है कि जो बहुत हाई प्रोफाइल है, बहुत हाईली सिग्निफिकेंट, बहुत सिग्निफिकेंस है इसकी, पूरी दुनिया की नजरें इस विजिट पर हैं और कुछ और बड़ी डेवलपमेंट्स इसके हवाले से सामने आई हैं। लेकिन इसके अंदर जो Narendra Modi साहब हैं, उन्होंने जो कल ये बात कर दी प्रेसिडेंट पुतिन के सामने कि आप जो जंग है, जो बंदूक और गोलियों की जंग, ये सोल्यूशन नहीं है, बैटल ग्राउंड में जंग नहीं जीती जा सकती और जब बच्चे मरते हैं तो उसका दर्द सबको होता है। उन्होंने प्रेसिडेंट पुतिन के किसी भी किस्म के अग्रेशन या जो इस वक्त वॉर चल रही है या मोदी साहब के वहां पर वो गए और रशिया की तरफ से, प्रेसिडेंट पुतिन की तरफ से यूक्रेन पर हमला किया गया, उस सब को न्यूट्रलाइज कर दिया है। मोदी साहब ने बहुत इंटेलिजेंटली ये एक ऐसा हमें नजर आया उनका जेस्चर और उनका जो वो बोले कि जिसमें उन्होंने कोई भी ऐसी अगर चीज नजर आ रही थी या कोशिश की जा रही थी कि देखिए रशिया का इस वक्त क्या है, मैं आपको बताती हूँ। रशिया का इस वक्त मकसद ये है कि रशिया के पास एक तो ये कि एक दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत का प्राइम मिनिस्टर उसके पास पहुंचा हुआ है, ठीक है जी, और ऐसी सिचुएशन में उसके पास एक बहुत बड़ा मार्जिन है कि वो इससे लेवरेज हासिल कर सके। लेकिन मैं ये समझती हूँ कि Narendra Modi ने उनको ये लेवरेज हासिल नहीं करने दिया। उन्होंने जंग की भी बात कर दी। उन्होंने कहा कि जो यूक्रेन और रशिया वॉर है इसके मुतालिक सोचा जा रहा था कि मोदी साहब बात नहीं करेंगे, क्या बात करेंगे, लेकिन उन्होंने धड़ल्ले से बात कर दी, जिसके ऊपर पुतिन को यह जवाब देना पड़ा कि आपके मशवरे का शुक्रिया, thank you. एक तो ये बात।
लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं मोदी जी पुतिन को समझाने गए हैं और कहीं ना कहीं बाकी दुनिया का मैसेज लेकर गए हैं, क्योंकि पुतिन ने और किसी की सुननी नहीं है। देखो, ये सब बातें शी जिनपिंग बोलेगा नहीं पुतिन को। क्यों नहीं बोलेगा? क्योंकि शी जिनपिंग चाहता है कि रूस की वेस्ट के साथ ना बने। वो अपनी रोटी सेक रहा है ना यार। आपको पता है वेरी रिसेंटली इटली में जो मीटिंग हुई थी वहां पे जेलेंस्की भी आया था और जेलेंस्की और मोदी जी की बातचीत हुई है, हैंडशेक हुआ है और जेलेंस्की ने मोदी जी को इनवाइट करा है कि आप कीव आइए। उसने बोला है जेलेंस्की ने कि मोदी जी आप आइए, क्योंकि उसको भी पता वो क्यों बुला रहा है।
He is very smart. Zelensky को पता है कि एक ऐसा बंदा जिसकी पुतिन सुनेगा उसका नाम है मोदी।
Narendra Modi तो अपने बायलैटरल ट्रिप का आगाज ही रशिया से किया है, उसके बाद वो ऑस्ट्रिया भी जा रहे हैं। बट the question is कि आप क्या समझते हैं कि उनको नहीं पता मैं क्या करने जा रहा हूँ? आपको लगता है कि इंडियंस परेशान होंगे कि वेस्टर्न वर्ल्ड क्या सोचेगी? मेरा नहीं ख्याल, उन्होंने गेज कर लिया होगा वेस्टर्न वर्ल्ड को कि अमेरिका को जितनी हमारी ज़रूरत आज है इससे पहले कभी भी नहीं रही। जिस लेवल पे अमेरिका इस वक्त एक छोटा सा जो इरिटेंट है अमेरिका और यूरोप के, अमेरिका और इंडिया के दरमियान, वो सिर्फ ये पन्नू वाला केस है। और उस केस में भी उन्होंने अपने बाकी ताल्लुकात को हॉल्ट नहीं किया, बस वो इतना कर रहे हैं कि वो इंडिया को कहते हैं कि अपने बंदों को रिस्पॉन्सिबल ठहराओ, बस that's it. Otherwise उनको पता है यार एनर्जी नीड्स ना पूरी करें तो कहाँ से पूरे करें। Every country in the world doesn't have the strategic oil reserves like the United States of America. Even Europe के पास नहीं है, यूरोप के सारे मुल्कों के पास नहीं है। इंडिया ये तो ज़रूर कहेगा कि यूएन चार्टर की खिलाफ वर्जी ना करो, टेरिटोरियल इंटेग्रिटी एंड सॉवरेनिटी की खिलाफ वर्जी नहीं होनी चाहिए, डायलॉग एंड डिप्लोमेसी होनी चाहिए, बैटलफील्ड में मसले हल नहीं होंगे। इंडिया ये तो ज़रूर कहेगा, लेकिन अदर देन that आप क्या समझते हैं इंडिया कुछ करेगा? Never ever. India को बड़े अच्छे से पता है हमने अपना इंटरेस्ट क्या देखना है। और वैसे भी ये बहुत बड़ी ग्रेट गेम है यार, ये यूरोपियंस, अमेरिकन्स, रशियंस, ये बड़े और पैमाने पे सोच रहे हैं।
आजकल के जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं वो रशियन प्रेसिडेंट के साथ खड़े हैं और वो हाथ मिला रहे हैं, वो आगे बढ़ गए, तो वो <laughs> जी बिल्कुल, तो क्या कहेंगे आप?
वो किसी देखिए, नहीं, इससे आप ये तो कुछ भी नहीं।